Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
6 जनवरी को जब कैपिटल हिल वाशिंगटन में हमला हुआ तो उसके बाद पूरी दुनिया का media चीख उठा कि इंसुरक्शन हो गई और उसके बाद हमने देखा कि प्रेसिडेंट बाइडन की जब इनाग्रेशन हुई तो वाशिंगटन जैसे पीसफुल शहर में 20 से पच्चीस हज़ार आर्मी के नौजवान घूम फिर रहे थे और लगता था कि उन्होंने शहर पर कब्ज़ा किया हुआ है और ये अमेरिका का शहर नहीं, कोई अफ्रीका का शहर है। जिस तरह बैरकों से और जिस तरह वहाँ पर भारी भारी स्लैब्स लगा के शहर को बंद किया गया था। भारत की डेमोक्रेसी और कॉन्स्टिट्यूशन पर हमला होता है 26 जनवरी को और उसके बाद भी भारत की पार्लियामेंट में आज भी ओपन डिबेट हो रही है। ये है डेमोक्रेसी का असल रुख, ये है सच्ची डेमोक्रेसी जो भारत में हम देखते हैं। मगर दुनिया का media उल्टा चल रहा है। लगता है कि इस वक्त जो कॉरपोरेशनें हैं वो एक्सट्रीम लेफ़्ट के कब्ज़े में हैं और जितना सेलिब्रिटी कल्चर है वो भी एक्सट्रीम लेफ़्ट के कल्चर में, उनको कुछ नहीं पता होता। कोविड के ज़माने ने हमें बता दिया कि celebrities जो हैं वो नॉन एसेंशियल हैं, मगर वो अपने आप को एसेंशियल बनाने के लिए फिर भी किसी के कहने पर, उनको खुद भी शायद पता नहीं होता, उनका कोई मैनेजर उनकी तरफ से ट्वीट करता है कि भाई भारत में ये जो फार्मर के प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसमें इंटरनेट का लॉकडाउन चंद घंटों के लिए हुआ, वो भी सिंघू बॉर्डर के आसपास। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है। आज ही बीबीसी की खबर आती है कि वीगर मुस्लिम्स जो एक मिलियन से ज़्यादा कंसंट्रेशन कैंप में हैं और उनके बारे में कोई सेलिब्रिटी ट्वीट नहीं करता, उनकी औरतों को लाखों की तादाद में उनकी औरतों को रेप किया जाता है। ये है बाइस्ड सिचुएशन, ये है अंधापन। इस सारी सूरत हाल पर मेरी खुशकिस्मती है कि आज मेरे साथ मेरे बहुत ही अजीज़ दोस्त भाई, भारत की एक जानी पहचानी हस्ती Major Gaurav Arya जी दिल्ली से जुड़े हुए हैं। वेलकम गौरव भाई, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। आपकी जो मसरूफियात हैं पूरी दुनिया जानती है, मगर आप इतने डेडिकेटेड हैं कि आप भारत के जो सच्चे नैरेटिव के लिए हर वक्त अपना समय देने को तैयार होते हैं। God bless you.
Thank you sir.
मैंने थोड़ी सा इंट्रोडक्टरी बात की कि ये जो celebrities हैं इनको कख नहीं पता होता जिसे हम कहते हैं, वरना ये दुनिया में क्या कुछ नहीं हो रहा है। हिंदू सिख बच्चियों के साथ जो पाकिस्तान में डेली बेसिस पे होता है, क्रिश्चियन बच्चियों के साथ, कभी ये celebrities मलाला यूसुफज़ई हो, ग्रेटा हो, ये रिहाना हो, इनको पता भी नहीं होता, ये इतने बेहिस लोग हैं, मगर इनको कोई पैसे देता है। जो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशनें हैं, इनके मैनेजर को कहीं ट्वीट कर दो, तो क्या सूरत हाल है गौरव भाई?
नहीं ताहिर साहब, आपने बिल्कुल ठीक बात करी और होता भी ऐसे, इनकी पीआर एजेंसीज होती हैं बड़ी बड़ी, और पीआर एजेंसीज बोलती हैं कि ये इनके लिए एक तो ये तरीका भी है you know अचानक फेम पाने का, क्योंकि Farmers'Protest पे पूरी दुनिया की नजरें हैं, सारा इंटरनेशनल media उसको कवर कर रहा है। अब देखिए ताहिर साहब, अगर रिहाना ट्वीट करती है और रिहाना एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है, तो रिहाना को वो पब्लिसिटी मिलती है ये ट्वीट करने से जो कि मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करती तब उसको नहीं मिलती। अचानक सब लोग, India की गवर्नमेंट भी पीछे लग गई है, सब लोग पीछे लग गए हैं, ट्वीट कर रहे हैं सब लोग, तो सडनली, अच्छा भारत में रिहाना को कौन जानता है? जो अंग्रेजी जानते हैं, जो अंग्रेजी म्यूजिक का शौक रखते हैं, वही जानते हैं रिहाना को। जो सड़क पे चलता आम इंसान है वो तो जानता नहीं रिहाना को। लेकिन रिहाना के ट्वीट के बाद media ने इतना कवर करा कि अब पचास प्रतिशत या फिफ्टी परसेंट, पचास फीसद भारत तो जान चुका होगा कि रिहाना नाम की कोई सेलिब्रिटी है, कोई सिंगर है। तो एक तो ये चीज है। दूसरी एक और चीज है ताहिर साहब, जो मैं अक्सर बोलता हूं लोगों को कि जो मुल्क अंदर से हर समय वहां पे कुछ ना कुछ होता है वो बाहर ताकतवर नहीं बन सकता। अगर हम कहते हैं कि India will become a global super power, अगर हम ये कहते हैं तो कि India बनेगा किसी दिन या इकोनॉमिक पावर हाउस बनेगा सुपर पावर, ये बाहर की ताकतों ने India को अंदर से इतना मसरूफ रखा है। मैं आपको गिनवाता हूं, जैसे साहब देखिए, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे चाइना के साथ कशीदगी चल रही है, लाइन ऑफ कंट्रोल पे पाकिस्तान के साथ है, और वहां पे हजारों लोगों की डिप्लॉयमेंट सियाचिन ग्लेशियर पे है। आठ से लेकर दस ऐसे हमारे स्टेट्स हैं जहां पे वो नक्सलाइट की प्रॉब्लम चल रही है, राइट। और ये सब you know India में हमारी यूनिवर्सिटी से क्या बयानात आ रहे हैं, तो हर समय India को एक ऐसे स्टेज पे रखा गया है because of outside interference and outside conspiracies कि आपने ऐसी साजिशें करके, ऐसे काम करके भारत के अंदर कि भारत कहीं निकल के आगे ना चला जाए, ये ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आपने अंदर से ऐसी टूट फूट मचा रखी है भारत के अंदर। तो यही चीज है, जैसे कि आपने बात करी सिंघु बॉर्डर पे फार्मर का प्रोटेस्ट है, तो मैं भी ये मानता हूं कि उनका पूरा हक है ना फार्मर्स का, कोई मना नहीं कर रहा। लेकिन मैं जब मुझे आधे घंटे किसी बुजुर्ग को अस्पताल ले जाना पड़ता है, अपने फादर को मुझे अक्सर ले जाना पड़ता है, फादर is very old और कुछ सालों से प्रॉब्लम चल रही है, सो जब भी हम उनको ले जाते हैं, अब देखिए ले जाना है, जो आधे घंटे का रास्ता है साहब वो तीन तीन घंटे में पूरा हो रहा है, क्योंकि एक बॉर्डर की आपने पूरा ब्लॉक कर दिया, फिर इधर से आपने पूरा यूपी बॉर्डर आपने ब्लॉक कर दिया और वहां पे सिंघु बॉर्डर आपने ब्लॉक कर दिया, तो पूरा ग्रिडलॉक हो गया ना एक किस्म का पूरे शहर का, तो आपने ये कर दिया। तो अगर आपको फार्मर्स को भी ये सोचना चाहिए कि साहब अगर हम कर रहे हैं, कोई प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो आम शहरी की जिंदगी में आप उसको नर्क ना बनाए ना। फिर आम शहरी की जिंदगी आपने बर्बाद कर दी, फिर आप कह रहे हैं कि साहब हम तो फिर फिर लोगों का आशीर्वाद थोड़े समय के बाद हट जाता है अगर आपका कॉज जेन्युइन भी हो। और दूसरी एक और चीज है कि फार्मर लीडर्स को डे वन पे जो खालिस्तानियों को इन्होंने इनकरेज करा था यहाँ पे, भाई भिंडरा वाले के पोस्टर लगा रहे थे, भिंडरा वाले के झंडे लगा रहे थे, खालिस्तान के नारे लग रहे थे, तब ये फार्मर लीडर्स ने नहीं इनको भगाया वहां से। जो फार्मर लीडर्स ने जो बहादुरी दिखाई है और कुछ फार्मर्स ने दिल्ली पुलिस के खिलाफ जो बहादुरी दिखाई है, ये जानते हुए, और ये बहादुरी इसलिए दिखाते हैं ताहिर साहब क्योंकि इनको पता है कि पुलिस कुछ नहीं करेगी। They know fully well कि रिपब्लिक डे का दिन है, ग्लोबल media है, पुलिस कुछ नहीं करेगी, इसलिए तो इतने ये लोग इतने शेर बन जाते हैं, they know for sure. तो ये सब एक पूरा अंदर का बाहर का मौजू, एक पूरा एनवायरनमेंट बन रहा है जिसकी वजह से ये सब हमारे यहाँ कलेश हो रहे हैं, ये सब परेशानियां हो रही हैं ताहिर साहब।
आपने बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से सम अप की सिचुएशन की पॉपुलैरिटी लेने के लिए सेलिब्रिटी का एक अच्छा बहाना है। सिर्फ पॉपुलैरिटी ही नहीं मिलती बल्कि इनके पीछे जो प्लेयर्स हैं वो भी इनके स्पॉन्सर्स हैं। तो आजकल के कोविड के ज़माने में जबकि इनके गाने भी बहुत ज़्यादा रिलीज़ नहीं हो रहे, तो इस तरह पॉपुलैरिटी घर बैठे बैठे मिल जाए तो इससे बड़ी बात क्या होगी। एक बार आपने मेरे साथ शो में बातचीत करते हुए गौरव भाई बड़ी ही पेचीदा बात की थी, मगर वो बड़ी सच्ची बात है कि भारत को जहाँ पर भारत के ख़िलाफ़ जो एलिमेंट्स हैं भारत से बाहर बैठे हुए उनसे ख़तरा है, वहाँ भारत के अंदर एलिमेंट्स जो हैं उनसे बहुत ख़तरा है। इस Farmers'Protests के, जिसके आप भी सपोर्टर हैं, मैं भी प्रोटेस्ट सपोर्टर हूँ, एज लॉन्ग एज पीसफुल हो, एज लॉन्ग एज लोगों की ज़िंदगियों को डिसरप्ट ना करे, लेकिन वो डिसरप्ट कर रहा है, हमें वो बात पसंद नहीं है। अब उससे तो बहुत आगे बढ़ के बात हुई कि भारत के कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेसी पर ही हमला हो गया, तो वो जो इंसुरक्शन है वो इस सारी सूरत में जो भारत के अंदर बैठे हुए एलिमेंट्स हैं, जो बाहर के एलिमेंट्स से वो डिक्टेशन कैसे ले रहे हैं।
जी।
यहाँ पे जो एक्सट्रीमिस्ट बैठे हुए हैं वो कह रहे हैं कि हम इतने लाख डॉलर देंगे आप झंडा लहरा दो, तो ये कैसे वो आपस में कोऑर्डिनेट कर पा रहे हैं?
देखिए साहब, कोऑर्डिनेट ये लोग इंटरनेट पे करते हैं, कोऑर्डिनेट ये लोग सोशल media पे करते हैं, बड़े सारे ऐप्स हैं जिस पे कोऑर्डिनेट करते हैं, पैसा भी आ जाता है लोगों के थ्रू, बहुत लोग हैं फंड करने वाले इसको, और ये फंड करने वाली वही ताकतें हैं ताहिर साहब जो you see, अब जैसे अगर आपको ये पूरा करना है छब्बीस जनवरी के बाद, अच्छा ए, एक बात ये समझिए ना कि छब्बीस जनवरी के बाद ये जितने भी खालिस्तानी थे कहाँ हैं ये? Farmers'Protests आज भी चल रही हैं India में, ऐसी बात नहीं है। सिंघू बॉर्डर पे कुछ है, ज्यादातर यूपी गेट पे हैं, गाजीपुर बॉर्डर जो हमारा है, गाजीपुर बॉर्डर पे सब लोग हैं यहाँ पे, यूपी और दिल्ली का जो बॉर्डर माना जाता है, यहाँ से जो मेरठ या हापुड़ से जो रोड आती है वहां पे। लेकिन मेरा ये पूछ, पूछने वाली मेरी ये बात है कि जो खालिस्तानी नारे लगा रहे थे वो छब्बीस तारीख के बाद गए कहाँ पे अचानक? छब्बीस तारीख की रात को गायब हो गए वो लोग, छब्बीस तारीख की रात को गायब हो गए, कोई खालिस्तानी नहीं है, कोई भी नहीं है वहां पे, ये लोग गए कहाँ पे? मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि ये सब, यही चीज हमारी शाहीन बाग में हुई थी। जिस दिन ट्रंप गया ट्रंप भारत से फरवरी 24 या 25 तारीख को, कब मुझे डेट याद नहीं है ताहिर साहब, वो उसकी फ्लाइट उड़ी, उसके 24 घंटे के बाद शाहीन बाग खाली। तो ये सब ये सब इवेंट्स होते हैं जो ऑर्गेनाइज कर, करा जाते हैं, फंडेड। और जहां तक अंदर वाले लोगों की बात है, मैं तो लगातार ये बात बार बार कहता हूं, ये मेरा जो एक जुमला है मैं बार बार रिपीट करता हूं ताहिर साहब, कि भारत के किले के दरवाजे हर समय अंदर से खुले हैं। ये किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि बाहर से दरवाजे खुलते, अंदर से खुले हैं। जयचंद भी इसी मिट्टी की पैदावार है, राइट, और मीर जाफर भी इसी मिट्टी की पैदावार है। ये बाहर नहीं पाएगा, ये भारत में ही पाए गए। तो वो अभी भी देखिए, जब हम मीर जाफर की बात करते हैं और जयचंद की बात करते हैं ताहिर साहब, this is these are not simply people, this is a state of mind. ये एक जहनियत है, ये एक जहनियत है। और वैसे टाइप के लोग बहुत हैं India में जिन्होंने अपना करियर बना रखा है इन सब चीजों के लिए। और ये ये जामा पहनते हैं डेमोक्रेसी का, ये जामा पहनते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का, क्योंकि आपको एक आपको कवर चाहिए ना, आप आड़ लेके फिर फायर करते हैं ना। फौज में भी यही सिखाते हैं साहब, आप आड़ लीजिए फिर आप फायर करिए, तो आड़ लेते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की। तो ये ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच की बातें करेंगे, राइट। अब देखिए, एक एक पत्रकार हैं भारत के बड़े मशहूर, जिन्होंने झूठा ट्वीट करा कि साहब एक फार्मर को गोली मार दी और you know उसको शहीद का दर्जा दे दिया भाई उन लोगों ने कि उस फार्मर को गोली मार दी। बाद में पता लगा कि साहब दिल्ली पुलिस के पास वीडियो प्रूफ है कि उस, उसने खुद ही ट्रैक्टर मारा था, ट्रैक्टर उलट गया और फार्मर मर गया। अब देखिए ना साहब, तो ये सब जो लोग हैं जो इस तरीके की बातें करते हैं, ऐसी बहुत बड़ी India में लॉबी है, वेल फंडेड, जिनका काम ही ये है। और I think India बहुत ज्यादा, मुझे लगता है जरूरत से ज्यादा टॉलरेंट है इन सब लोगों के लिए, क्योंकि वो चीज है कि यहाँ पे कई लोग हैं जो मानते हैं, और मुझे लगता है इतनी बुरी बात भी नहीं है, जो यहाँ पे लोग मानते हैं कि democracy has to be lived not just in letter but also in spirit. तो जो लोग कहते हैं India में डेमोक्रेसी खत्म हो गई है, और रात के नौ बजे आप हर रोज तो मोदी जी को गाली देते रहते हैं, अमित शाह जी को गाली देते रहते हैं, फिर कहते हैं मोदी is a fascist. अगर मोदी फाशिस्ट होता तो ये गायब हो चुके होते कब से, जेल में होते या गायब हो चुके होते। पर सब भले चंगे हैं सब, मोटे मोटे पेट, बड़े बड़े गले, मूछें लेकर आते हैं टीवी पे, और आप भारत के भारत में बैठ के भारत के प्रधानमंत्री को तो रोज भला बुरा कहते हैं, फिर कहते हैं साहब डेमोक्रेसी खतरे में। और कितनी डेमोक्रेसी चाहिए इनको ताहिर साहब? मैं तो ये जानना चाहता हूँ इनको डेमोक्रेसी कितनी चाहिए, कौन से लेवल की इनको डेमोक्रेसी, इनको डेमोक्रेसी चाहिए अराजकता फैलाने की, जिसको कहते हैं ना कि कंप्लीट एनार्की, जो फितनाई का माहौल जो होता है ना कि वो दे, दे उनको वो वाला फ्रीडम चाहिए कि हम आग लगा दें पूरी दुनिया में, हमें वो वाला फ्रीडम, वो तो कहीं नहीं मिलता, तो वो India में ढूंढ रहे हैं सब ये लोग।
आपने कहा कि इनको फ्रीडम चाहिए आग लगाने की। इनको चाहिए कि ये जितना ज़्यादा से ज़्यादा अनारकियत फैला सकें उतनी फैला सकें ताकि इनका काम चले। लेकिन सवाल ये है कि हम यहाँ वेस्टर्न वर्ल्ड में देखते हैं गौरव भाई, यहाँ पर भी लिमिट है। यहाँ पर जब हमारे नेटिव्स प्रोटेस्ट करते हैं तो प्राइम मिनिस्टर एक हफ्ता तो बर्दाश्त करता है, और जब वो रेल की पटरियाँ रोकते हैं तो फिर प्राइम मिनिस्टर भी फिर आर्मी को भेजता है और कहता है कि भाई इनको यहाँ से निकालो। अमेरिका में आपके सामने जो हुआ, तो जब वेस्टर्न वर्ल्ड के ये प्रेसिडेंट मौजूद हैं और हमें ये पता है कि वेस्टर्न वर्ल्ड भी unfortunately when it comes to India hypocrisy का शिकार होते हैं, अपने लिए उनके और स्टैंडर्ड्स हैं, India के लिए वो बहुत ही ज़्यादा अनारकियत वाली डेमोक्रेसी चाहते हैं। लेकिन भारत को क्या करना चाहिए कि आफ्टर ऑल इस अनारकियत को इस हद तक ना जाने दे जिस हद तक चली जाती है, जैसे शाहीन बाग में हुआ 26 जनवरी को हमने देखा। जैसे
मुझे लगता है अभी भी भारत में बहुत लोग हैं जो सत्ता में हैं, जो पावर में हैं। ये मैं दिल की बात कह रहा हूँ ताहिर साहब, हो सकता है मैं गलत हूँ, पर ये मेरे इमोशनल बात है, दिल की बात है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि कई लोग India में अभी भी हैं इन पोजीशंस ऑफ पावर जिनको बहुत फर्क पड़ता है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के एडिटोरियल में उनके बारे में क्या लिखा जाए या फिर वॉशिंगटन पोस्ट के एडिटोरियल में उनके बारे में क्या लिखा जाए। तो चीन को तो फर्क नहीं पड़ता कि क्या लिखा जाए, वो पढ़ भी नहीं पाते बेचारे, उनको समझ में नहीं आता, ना उनको फर्क पड़ता है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि अगर भारत ये चाहता है कि सुपर पावर बने तो उसको सुपर पावर वाले काम भी करने होंगे। ये गांधी का देश बोल के आप सुपर पावर नहीं बन सकते, आप गांधी का देश बोल के आप सिर्फ बेचारा बन सकते हैं। आपको कहीं ना कहीं ये रियलाइज करना पड़ेगा कि ठीक है, एक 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 चौपाई है जो रामायण की, जो मैं बताना चाहता हूं यहाँ पे, और उसका तर्जुमा करूंगा, मैं ट्रांसलेट करूंगा कि बिनय न मानत जलद जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीत। ताहिर साहब, ऐसा था कि जब प्रभु श्री राम आ, आ, सामने समुद्र के सामने गए, जो सीता माँ को बचाना था, रावण उनको ले गया था अपहरण करके, उनका किडनैप करके लंका, तो जब गए थे बचाने के लिए, समुद्र पार करने का कोई रास्ता नहीं था, तो प्रभु श्री राम ने हाथ जोड़ के तीन दिन समुद्र के सामने, यानी कि जो समुद्र था उसके सामने तीन दिन हाथ जोड़ के सर झुका के पूजा करी और रिक्वेस्ट करा कि मुझे यहां से जाने दो। समुद्र ने नहीं जाने दिया। जब उन्होंने अपना धनुष उठाया, बो एंड एरो, जब धनुष चलाया, तब समुद्र हाथ जोड़ के समुद्र से निकला और बोला कि मुझे माफ कर दीजिए और हम आपको राहदारी देते हैं। भयबन होए ना प्रीत, there is no friendship without fear. मुल्कों में प्यार मोहब्बत बिना डर के नहीं होता। जब तक आपका कोई मुल्क आपसे डरेगा नहीं। तो मैं अक्सर इनसे बोलता हूं, ये जो आपकी फौजें हैं ये किस चीज के लिए रख रखी हैं आपने? रिपब्लिक डे की परेड के लिए रख रखी है, काय के लिए रख रखी है? If you cannot you know if you cannot punish your enemies If you cannot punish your enemies then what good are you? आप क्या कर रहे हैं इधर? तो ये सब भारत को छोड़ना पड़ेगा कि हमारे बारे में कौन क्या बोल रहा है, हमारे बारे में कौन कैसे बोल रहा है, किसी की क्या फीलिंग है। रिहाना ने क्या बोल दिया, रिहाना कौन है, रिहाना कौन पूछ रहा है रिहाना को? Who, who's Rihanna, who's she? Rihanna से बड़ा, रिहाना से बड़ा सुपरस्टार तो वो है India में, जो बिग बॉस में 10-15 लोग उस घर के अंदर बंद रहते हैं ना, और बड़ा वाहियात सा शो है, मैं देखता नहीं हूँ, लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी ज्यादा है, अ, रिहाना से India में, क्योंकि रिहाना को जानता कौन है। तो ये सब, ये क्या है कि जो एक लेफ्ट लिबरल गैंग है, अंग्रेजी बोलने वाला लेफ्ट लिबरल गैंग, जिनको पता है रिहाना कौन है, so people are writing thank you Rihanna for your support. Rihanna के सपोर्ट से क्या करोगे तुम, क्या हो जाएगा? रिहाना ने सपोर्ट कर दिया मतलब क्या हो जाएगा?
और रिहाना को खुद पता नहीं होना।
अगर जो बाइडेन, आ, आ, रिहाना को खुद पता हो ना होता है साहब, मसला यह है कि अगर जो बाइडेन ने भी ट्वीट कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये बताइए क्या हो जाएगा?
ठीक, ठीक बात, बिल्कुल ठीक बात है,
कोई हिंदुस्तान का कुछ नहीं कर सकता। तो ये कॉन्फिडेंस होने की जरूरत है। और ये न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉशिंगटन पोस्ट जो लिखता है लिखे, इसमें इतना ज्यादा, अ, हमें वो फिक्र करने की जरूरत नहीं कौन हमारे बारे में क्या बोल रहा है। आप वो, अ, लिखा था ना, बड़ा फेमस बांग्ला गीत है कि एकला चलो रे, अकेले चलते रहो, अगर तुम्हारे साथ कोई ना आए अकेले चलो, कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है, मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ।
जी
लेकिन क्या ये वाला जो कॉन्फिडेंस है, ये वाला जो रवैया है, ये आपको भारत की जो एलीट है, ख़ासतौर पर जो एस्टैब्लिशमेंट में बैठे हुए कुछ लोग हैं, पॉलिटिक्स में बैठे हुए कुछ एलीट हैं जो न्यूयॉर्क टाइम्स को इम्पोर्टेंट समझते हैं, उनमें कब ये कॉन्फिडेंस आएगा?
देखिए, अ, उनमें कॉन्फि-, बात कमी कॉन्फिडेंस की नहीं है, बात यह कि जब अंग्रेज, अ, चले गए ना तो हमारे मालिक की सिर्फ चमड़ी बदली ना, गोरे की जगह भूरे बन गए। वो, वो, अ, मालिक तो वही गोरा साहब ही है अभी भी, वो उसका रंग भूरा है चमड़ी का, that's all. अ, तो ये, ये एक जहनियत है, ये एक मानसिकता है जिसको हम हिंदी में कहते हैं ताहिर साहब, ये कभी चेंज नहीं होगी। एक सेल्फ लोथिंग पाई गई है यहाँ पे कुछ एलीट में, एक सेल्फ लोथिंग है कि हम बुरे हैं। हम क्यों बुरे हैं ये हमें नहीं पता। हमने किसी के घर में डाका डाल दिया, किसी के घर के औरतों को उठा लिया, हमने किसी की जमीन पर कब्जा कर लिया, हमने क्या करा, हमने करा कुछ नहीं, लेकिन हम बुरे हैं। ये एक माइंडसेट है, हमने कुछ तो करा होगा। So always that loathing, and this self-loathing is in some people, it's very deep and it's very, very dangerous. And ऐसी लोग, और हिंदुस्तान एक, और ये दुनिया भर में होता है, लेकिन हिंदुस्तान में खासतौर से आप देखें जो भी लेफ्टिस्ट्स हैं ताहिर साहब, they are very rich people, most of them. ये बड़े अमीर लोग हैं, ये जो, अ, टीवी पे आके अंग्रेजी बोलते हैं खास एक्सेंट के साथ, ये, अ, जो, अ, जिसको हम लोग कहते हैं ना India में, ब-, बाहर तो पब्लिक स्कूल का अलग मतलब है, यहाँ पे पब्लिक स्कूल का अलग मतलब है।
जी जी।
तो यहाँ पे, यहाँ पे प्राइवेट स्कूल्स को पब्लिक स्कूल बोल देते हैं। तो वो पब्लिक स्कूल्स और, अ, जो हमारे हिल स्टेशन में जो स्कूल्स है वहां के पढ़े लिखे लोग उस एक्सेंट में बात करते हैं। बीएमडब्ल्यूज और मर्सिडीज में आते हैं टीवी स्टूडियोज में, chiffon, pearls, diamonds, Caribbean cruises, फिर वो लेफ्टिस्ट हैं यहाँ पे, डिजाइनर लेफ्टिस्ट हैं ये लोग सब।
देखिए, आपने बिल्कुल सही बात की। यहाँ पर भी अमेरिका, कनाडा, यूरोप में भी हम जो लेफ्टिस्ट हैं वही कॉरपोरेशनें चला रहे हैं, वही अब अमीर हैं।
जी।
एक ज़माना था गौरव भाई कि मैं अपने आप को लेफ्ट के साथ एफिलिएट करता था। मैं सच्ची बात बताऊं, मैं आज भी समझता हूं कि आप और मैं जनता की बात करते हैं, हम शायद लेफ्ट के लोग हैं। ये जो खुद को लेफ्ट के कहते हैं, जो बड़े बड़े पैलेसेस में रह रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, एलीट क्लास के हैं, ये इनफैक्ट आज का मॉडर्न राइट है। मैं आपको सच्ची बात बताऊं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आम आदमी हैं, एक्चुअली वो आम आदमी हैं और वो वो हैं लेफ्ट के ट्रू रिप्रेजेंटेटिव।
जी। हाँ।
मगर लेफ्ट और राइट बिगड़ चुका है। मैं अक्सर कहता हूं अपने शोज में, अब लेफ्ट और राइट नहीं रहा, खेल सारा रैशनैलिटी और इररैशनैलिटी का है, झगड़ा सारा अब अब इन दोनों चीज़ों में है।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। जी बिल्कुल।
गौरव भाई, एक और बड़ा अहम एलिमेंट है भारत में, सिर्फ ये Farmers'Protests के हम कॉन्टेक्स्ट में ही नहीं देखते, शाहीन बाग भी है, कोई भी कोई भी मामला हो, सीएए की बात चाहे असम में हो चाहे दिल्ली में हो, कहीं ना कहीं हमको चीन, पाकिस्तान तो ख़ास तौर पर नज़र आते ही आते हैं, अमेरिका और यूरोप के वो जो लेफ्ट के तबके हैं वो भी उनके साथ शामिल हैं। ये नेक्सस क्या है?
सब ऐसा है कि ये सब लोग पीछे से जुड़े हुए हैं और ये फ्लैंकिंग अटैक करते हैं सब India पे। एक यहां से शुरू, आपने बोला ना कि दुनिया भर के और मुख्तलिफ देशों के हैं, ये आइडियोलॉजी से जुड़े हैं, आइडियोलॉजी के अलावा ये पैसे से जुड़े हैं, ये टारगेट की वजह से जुड़े हुए हैं अपने सब लोग। फॉर एग्जाम्पल बिलियनर जॉर्ज सोरोस, वो कुछ बोलेगा तो अचानक कुछ लोग और एक्टिव हो जाएंगे कहीं और, ये बोलना शुरू कर देंगे, तो आपको ऐसा प्रतीत होगा या आपको ऐसा लगेगा कि साहब ये चौतरफा हमला हो रहा है आपकी ओर, आपके खिलाफ जो चौतरफा हमला हो रहा है। तो अचानक ये यहां से रिहाना बोली, वहां से मिया खलीफा बोली, वहां से ग्रेटा थनबर्ग, और ये सब ये 24-48 घंटे के अंदर बोलेंगे। आप देखिएगा ये ये ग्रेटा ने कब बोला, रिहाना ने कब, ये सब जल्दी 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 होगा सब।
हाँ,
और फिर ये अचानक जैसे
और सीएनएन की एक ही खबर है जो जो दोनों ये पेश कर रहे हैं, ये भी इंटरेस्टिंग बात है।
बिल, बिल, बिल्कुल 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 ये दोनों पेस्ट कर रहे हैं। और एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि अचानक जैसे धूप में ओस गायब हो जाती है, अब ये देखिएगा ये बहत्तर घंटे के बाद रिहाना गायब हो जाएगी। मैं भी आपको बता रहा हूं, ये रिहाना गायब हो जाएगी, Greta Thunberg gone, Mia Khalifa gone, ये सब गॉन है, ये सब चले गए, ये फिर बिल में घुस जाएंगे, फिर कुछ और लोग बिल से निकलेंगे। तो हिंदुस्तान में भी यही होता है। आप देखिए ना, क्या सीएए एनआरसी का मसला खत्म हो गया? मसला तो है ना अभी भी। वो लोग कहाँ हैं? शाहीन बाग कहाँ हैं? गायब। वो बैठे थे दो तीन महीने के लिए। ट्रंप गया, फसाद हुए दिल्ली में, ट्रंप गया, ट्रंप का जहाज उड़ा और शाहीन बाग में तंबू नीचे गिरा। उन्होंने बोला ट्रंप चला गया, हम किस लिए कर रहे हैं, हटाओ यहां से। वो जो बॉलीवुड के celebrities थे बड़े बड़े डायरेक्टर, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा, बड़े बड़े डायरेक्टर और साहब इतने तीस मार खान एक्टर जो हैं, ये सब लोग आते थे बिजनेस क्लास की फ्लाइट पकड़ के आए साहब, शाहीन बाग में लेक्चर दिया, सब कुछ करा। अचानक एक दिन, अचानक शाहीन बाग गायब, एक्टर वैक्टर ये सब गायब, ये इकोसिस्टम अचानक गायब हो गया। ये एक वेल ऑयल्ड इकोसिस्टम है। ये जैसे कि हम लोग कहते हैं ना स्लीपर सेल, ये एक किस्म के स्लीपर सेल हैं ये। मैं I am not calling them sleeper cells, but मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, ये एक किस्म के ताहिर साहब स्लीपर सेल्स हैं। इनको आपने एक्टिवेट करा और जैसे ही एक्टिवेट करा इन्होंने अपना काम करा, वापस आपने इनको दराज में डाल दिया, बंद करके ना वो वो मॉथ बॉल करके आपने इनको डाल दिया अंदर, फिर अगले विंटर फिर निकलेंगे ये लोग। तो ये सब करते रहते हैं, चारों तरफ का इकोसिस्टम है।
आपने कहा कि इन सब का इकोसिस्टम है, इसको जो इंटरनेशनल media जो है वो इसको स्पिन करता है और फिर एक नैरेटिव भारत के ख़िलाफ़ क्रिएट होता है। एक मामला और है भारत का जो हम यहाँ पे बैठे हुए ख़ास तौर पर देखते हैं आ, अमेरिका कनाडा में, कि भारत का नैरेटिव इंग्लिश में हमें नहीं देखने सुनने को उस लेवल पे आता जिस लेवल पे अल जजीरा है, जिस लेवल पे टर्किश टीवी है, जिस लेवल पे सीएनएन है, बीबीसी है। भारत का म्यूज़िक एंटरटेनमेंट का जो जहान है वो तो बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन नैरेटिव की दुनिया में हम क्यों इनको काउंटर नहीं कर पा रहे इन्हीं के लेवल पर, इन्हीं की दुनिया में रहते हुए?
ताहिर साहब बहुत अच्छा सवाल है और कमी तो है, देखिए कमी तो है, जबरदस्त कमी है। और अगर ये ऐसी बात नहीं है कि भारत के पास पैसा नहीं है या भारत का रसूख नहीं है या भारत चाहे तो सौ कंट्रीज में छह महीने के अंदर स्टूडियो खड़े नहीं कर सकता, ये सब कर सकता है, लेकिन एक एक एलिमेंट मिसिंग है you know narrative का। यही मैं कह रहा हूं ना कि कुछ ऐसे लोग भी हैं भारत में जिनको न्यूयॉर्क टाइम्स में क्या छपता है। मैं तो कह रहा हूं भारत को यह समझना चाहिए कि भारत पैसा खर्च करके डाले एक दो बिलियन डॉलर और अमेरिका के अंदर एक और न्यूयॉर्क टाइम्स खड़ा कर दे, क्या दिक्कत है? न्यूयॉर्क टाइम्स के जो बेस्ट लोग हैं तनख्वाह पे काम करते हैं ना, किसको कितना मिलता है? एट्टी थाउजेंड डॉलर। आप बोलो साहब हम आपको हंड्रेड थाउजेंड देंगे, हंड्रेड एंड ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर देंगे, आप हमें ज्वाइन करो। भाई सब लोग पैसे के लिए लिख रहे हैं, सब आएंगे धीरे धीरे।
सब आ जाएंगे।
आप सबको करें, न्यूयॉर्क में बिल्डिंग लीजिए, आप न्यूयॉर्क टाइम्स का आप कुछ और नाम दे दीजिए उसको, वो सारे क्रेडिबल नाम आ जाएंगे। आप एक और न्यूज़पेपर खड़ा कर दीजिए India का, कौन मना कर रहा है? आप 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 मिडल ईस्ट में खड़ा करिए, आप टीवी चैनल्स खड़े करिए। तो ये एक ये समझ जो है ना, ये समझ कि साहब ये हमें एक नैरेटिव की लड़ाई है, ये समझ अब धीरे धीरे India में आ रही है। और मैं यकीन दिलाता हूं जिस दिन India को बात समझ में आ गई तो they will do it very fast. पर वो समझ अभी पूरी तरीके से आई नहीं है कि ये भी एक हाइब्रिड वॉरफेयर है जो भारत के खिलाफ हो रहा है। हम इसको नॉन काइनेटिक वॉरफेयर कहते हैं, नॉन कॉन्टैक्ट वॉरफेयर कहते हैं, फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर भी कहते हैं, ये ग्रे जोन वॉरफेयर भी है। और सबसे बड़ी बात, ये इन्फ्लुएंस ऑपरेशंस भी हम इसको कहते हैं, एक अम्ब्रेला टर्म है इन्फ्लुएंस ऑपरेशंस, कि आप किसी की बुद्धि, किसी की मानसिकता, किसी के जहन पे आप किस तरीके से दबाव डालते हैं और उसको किस तरीके से कन्विंस करते हैं ताहिर साहब। तो ये सब चीजें होती हैं जो हमें समझने की जरूरत है। और मैं चाहता हूं India जागे, अब जाग रहा है धीरे धीरे, और ऊपर वाला करे कि जल्दी जागे और इस पे काम करे, क्योंकि भारत के लिए कोई मुश्किल चीज नहीं है। अगर कल भारत ये चाहे कि उनको एक न्यूयॉर्क टाइम्स और एक वॉशिंगटन पोस्ट खड़ा करना है तो उनकी क्रेडिबिलिटी वाला 10 साल के अंदर भारत खड़ा कर सकता है। छह महीने के अंदर तो ऑपरेशन शुरू हो जाएंगे और बाकी क्रेडिबिलिटी बनने में जो टाइम लगेगा लगेगा। Get the best of the people and pay them. It's only a function of money in the end, because credibility अखबार की कैसे बनती है? एक बिल्डिंग की क्रेडिबिलिटी, न्यूयॉर्क टाइम्स की बिल्डिंग है उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, जो न्यूज़पेपर में लिख रहा है उसकी क्रेडिबिलिटी है। और वो लोग आपको चाहिए, वो सैलरीड पीपल है, they get money. आप उसके एडिटर को एडिटर को कितना पैसा मिलता है? उसको you know two hundred and fifty thousand dollar मिलते हैं, हाफ अ मिलियन डॉलर मिलते हैं। You give him one million. आप बोलो न्यूयॉर्क टाइम्स के एडिटर को तोड़ लो भाई, वो जिंदगी भर न्यूयॉर्क टाइम्स में पहले भी कहीं और काम करता होगा ना, वो वो छोड़ के आ जाएगा आपके पास। आप टू मिलियन डॉलर्स दे दो, ले लो, उससे बोलो टीम ले आए पूरी, वॉशिंगटन पोस्ट से लोग ले आओ, खड़ा कर दो, ओवरनाइट खड़ा हो जाता है। शेख क्या करते हैं? अल जजीरा जब खड़ा करा था उन्होंने क्या करा था? दे थ्रू मनी, उनके पास पैसा है, उनको पता था कि ग्लोबल नेटवर्क हमें करना है, उन्होंने पैसा फेंका, दुनिया भर के लोग ज्वाइन कर दिए। हिंदुस्तान में एक और सबसे बड़ा मसला पता है हमारे साथ क्या है साहब, जो मोदी जी के टारगेट में है वो, हिंदुस्तान में आप देखिए स्टेट कितने हैं, राइट? और आप ये देखें साहब कि हमारे यहाँ चुनाव कब कब होते हैं। If you take an average, every two and half months there is an election in India.
तो सारी एनर्जी उधर ही है
आप आप सर, फोकस, एनर्जी, ध्यान सब कुछ उधर ही है। हर ढाई तीन महीने में तो आपके यहाँ इलेक्शन हो रहे हैं। अभी बंगाल का होने वाला है, फिर असम का होने वाला है। अच्छा, उसमें भी सेंट्रल लीडरशिप को जाना है। ये हिंदुस्तान के 90 परसेंट मसले तब खत्म होंगे जब आप बोलेंगे कि साहब एक साथ चुनाव सबका करके, मोदी जी ने बात भी करी थी तो काफी पॉलिटिकल पार्टीज नाखुश हो गई इससे, उनको करना पड़ेगा इससे कि एक साथ आप चुनाव करें, एक साथ चुनाव करें, बाकी पांच साल के लिए पूरी कौम फारेग, अब कोई नहीं जाएगा वोट करने के लिए। वरना कभी झारखंड में हो रहा है साहब, कभी तमिलनाडु में हो रहा है, ये तीस राज्य में तो हर समय कुछ ना कुछ दिवाली होली मनती रहती है यहाँ पे। हर समय फेस्टिवल ऑफ, इसको फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी करके हमारे माथे पे यहाँ पे ठप्पा लगा दिया फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी, और हमारा तबाह कर दिया मामला पूरा साहब कि फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी एंजॉय करो। सब नाच रहे हैं जुनूनियों की तरह यहाँ पे कि चुनाव है, वोट करेंगे, वोट करेंगे। हर ढाई तीन महीने में, हर ढाई तीन महीने में यहाँ पे इलेक्शन है, तो दिक्कत तो आई सब।
या जी बिल्कुल, बहुत अहम आपने बात की। अब आखिर में मुझे ये बताइए गौरव भाई कि ये जो Farmers'Protests अभी भी चल रहे हैं, उनका पीसफुल अगर होगा मैनिफेस्टो तो किसी को कोई एतराज़ नहीं होगा, लेकिन ज़िंदगी डिसरप्ट हुई हुई है, पार्लियामेंट में बातचीत भी शुरू हो चुकी, आपको ये आगे कैसे जाते हुए नज़र आते हैं?
आ, मेरा जो एक्सपीरियंस है ताहिर साहब, ये अभी चलेगा थोड़े दिन और, और अचानक एक दिन ये गायब हो जाएगा, अचानक। मैं आपको बता रहा हूं, ये आप, मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात कहना चाहता हूं, ये हिंदुस्तान में है, ये हमारी रिवायत है, ये ये अचानक एक दिन ये प्रोटेस्ट खत्म हो जाएंगे, there will be some deal, कुछ होगा। या अब देखिए बात पता है क्या है, ये प्रोटेस्ट 26 तारीख की रात को खत्म हो जाती, अब लोगों ने पोजीशंस ले ली हैं इसमें, कुछ ऑपोजिशन का भी काम है भड़काने का, और हर एक पार्टी जो ऑपोजिशन में रहती है वो काम करती है भड़काने का, झूठ बोलने का, प्रोपेगेंडा करने का, राइट। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं छोटा सा। अब आपने इसमें बोला कि जैसे अंबानी आ, आपकी जमीन ले लेगा, ये बोला साहब अंबानी आपकी जमीन ले लेगा, एक र्यूमर फैला दिया कि अंबानी अडानी आपकी जमीन ले लेंगे, और वो बेचारा पंजाब में जो भटिंडा के आगे फार्मर है जिसकी दो एकड़ जमीन है वो बड़ा परेशान हो गया। अरे अंबानी को तुम्हारे दो एकड़ के छोटे रुमाल जितने बड़े प्लॉट से क्या लेना देना है, वो क्यों लेगा तुम्हारा प्लॉट, उसको क्या, वो फार्मिंग में है नहीं। उसने ऑन रिकॉर्ड मुकेश अंबानी ने बोल दिया कि मुझे तुम्हारी जमीन में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, मुझे तुम्हारे फार्म में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे फार्मिंग सेक्टर में कोई इंटरेस्ट नहीं है। अब बताओ, नहीं सब ले लेगा। अब आपने वो बेचारे किसान तो सिंपल लोग होते हैं, ये बेचारे मासूम है, आपने मासूम के दिमाग में जहर डाल दिया, अब वो यहाँ पे आ गया कि हमारी जमीन ले लेगा। तो आप ऐसी चीज, हरियाणा में तो एक मुख्यमंत्री थे, वजीर आला थे, तो पंजाब से जो पानी आता था, तो पंजाब में जो डैम है, तो उन्होंने बोला साहब ये डैम से बिजली निकाल के पानी भेजते हैं हरियाणा में, इसलिए तुम्हारी फसलें खराब हो जाएंगी। मतलब you see, आपने जो बेचारा मासूम है वो पढ़ा लिखा इतना नहीं है, आपने कुछ भी उसको झूठ बोल के आपने उसको बरगला दिया, वो बेचारा भड़क गया। तो मुझे ऐसा लगता है साहब कि दोनों फार्मर और सरकार, ये दोनों ग्रुप्स बनाएं अपने और पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कशन करें। सरकार ने बोला भी था पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कशन करें, क्योंकि जो फार्मर यूनियंस ये कह रहे हैं ना कि ये तीनों लॉज पीछे हट जाने चाहिए और you know सरकार इसको बिल्कुल ही वापस ले ले और हम मानते हैं, ये तो होने नहीं वाला मेरे हिसाब से, ये होगा नहीं। तो ऐसी चीज की उम्मीद भी नहीं रखनी चाहिए जो ना हो, और आपस में बात बातचीत करके मुकमुका करके फिर उसको खत्म करें बात।
बहुत आखिर में आज की गुफ्तगू में जो आप समझते हैं कि कोई बात मिस हो रही है और करनी इंपॉर्टेंट है तो ज़रूर शेयर कीजिए हमारे व्यूअर्स के साथ।
मैं सिर्फ एक बात ताहिर साहब कहना चाहूंगा with your permission sir, that ये जो भारत के खिलाफ इंफॉर्मेशन वॉरफेयर हो रहा है, भारत के खिलाफ जो ये सब चीजें हो रही हैं बाहर से, पाकिस्तान से, कहीं से भी और से, राइट, मुझे लगता है भारतवासियों को जो पार्टी एफिलिएशन है ये छोड़, देखिए ये कांग्रेस, ये बीजेपी, ये और जनता दल वनता दल, जितने भी और पार्टीज हैं, मैं तो नाम भी नहीं जानता, ये कल रहेंगी नहीं रहेंगी, भारत रहेगा यहाँ पे ना, भारत हर समय रहेगा और अगले दस हजार साल तक भारत कायम है। उसके बाद भी भारत समय से पहले, लोग कुछ कहते हैं ना, बुजुर्ग ये कहते हैं कि जब समय नहीं था तब भारत था, और जब समय नहीं होगा तब भी भारत होगा। भारत अमर है, तो इसलिए first loyalty should be towards the nation, और बाकी ये सब चीजें, और nation the greater Indian thing, you know, कि हम तो ये मानते हैं कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये सब they are part of us only in the larger context. Indian subcontinent कहते हैं ना हम इसको, लार्जर कॉन्टेक्स्ट। तो मुल्क के लिए जो काम करे वो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि पॉलिटिकल एफिलिएशन को आगे रखना और बोलना कि साहब मैं तो अपनी पॉलिटिकल पार्टी और पॉलिटिकल लीडर से बड़ा मैं लॉयल हूं और उसका बड़ा वफादार हूं, मेरा मुल्क जाए गड्ढे में कोई बात नहीं, लेकिन साहब मुझे, मैं अपने, तो ये गलत चीज है, ये ये गलत चीज है।
बहुत बहुत शुक्रिया गौरव भाई, हम बहुत शुक्रगुजार हैं आपने वक्त दिया और हमें उम्मीद है कि आप हमें रेगुलर वक्त दिया करेंगे।
Thank you sir thank you sir
इस पर हम आपको एक रिक्वेस्ट भी करेंगे ख़ास तौर पर, ताकि हम आपके विचार शेयर करते रहें।
sir ji ji ji.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you thank you sir thank you sir thank you sir.
बातचीत सुन रहे थे आप Major Gaurav Arya जी की, जो बहुत ही अहम कमेंटेटर भी हैं और स्ट्रेटजी की दुनिया में उनकी गहरी नज़र है। नैरेटिव की जो वार है उसकी जो कम्प्लेक्सिटीज़ हैं उनको समझते हैं और हमारी कोशिश होगी कि Major Gaurav Arya साहब की बातचीत हम रेगुलर बेसिस पे आपके साथ शेयर करते रहें। और आखिर में मैं एक बार फिर आपको बताता हूँ कि हमारा 24/7 टीवी चैनल है जो आईपी बॉक्सेस में भी है। 24/7 हम इसकी स्ट्रीमिंग यूट्यूब पर भी करते हैं और ऑनलाइन जो हमारे वेबसाइट्स हैं उन पे भी होती है। हम सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब का चैनल नहीं है बल्कि 24/7 लीनियर चैनल है और हमारा इंग्लिश टीवी चैनल भी शुरू हो चुका है। बहुत जल्द उसकी लाइव स्ट्रीमिंग भी 24/7 हम करने वाले हैं। वही बात जो मैंने Major Gaurav Arya साहब से की कि जो नैरेटिव की कमी है वो हम नैरेटिव की कमी को पूरा करने के लिए अपना कंट्रीब्यूशन भी उसमें करेंगे। आप कुछ देखते होंगे उसके वीडियो ज़रूर देखिए। एक दिक्कत हमें ज़रूर आ रही है कि बहुत हमारे जो दुश्मन हैं वो TAG TV के यूट्यूब चैनल के ख़िलाफ़ रेड अलर्ट्स करते रहते हैं। जो एल्गोरिदम है वो हमें शैडो बैनिंग में रखता है। आप देखते होंगे कि हमारे वीडियो आज से तीन चार महीने पहले पाँच पाँच छः छः लाख व्यूज़ पर जाते थे, वही वीडियो अब दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार व्यूज़ पे आ गए हैं। हम व्यूअर्स की नंबर के हवाले से ऑब्सेस नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं हैं, हम हर तरह से अपनी टीवी को आगे पहुंचाते हैं अपनी ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के हवाले से भी, मगर हम अपना फेयर हक मान मांगते हैं और हम नहीं चाहते कि जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, जो डिफरेंट ताकतें हैं, वो हमारे टीवी को कनाडा में रहते हुए हमारा टीवी उसको वो मुतासर करें। हम यूट्यूब से भी राब्ता कर रहे हैं। इसके लिए आपका साथ हमें यूं चाहिए कि आप हमारे वीडियोस को, उनके लिंक्स को अपने दोस्तों के सर्कल्स में वायरल करें, ताकि वो जो शैडो बैनिंग है वो एक तरह से उनके मुंह पर तमाचा पड़े जो इसके पीछे लोग हैं। हम भी लड़ रहे हैं, आप भी हमारा साथ दीजिए। और आखिर में आप जानते हैं कि TAG TV के यूट्यूब के इस चैनल पे और हमारी वेबसाइट के पेज पे जाके डोनेट का बटन आप क्लिक करते हैं तो आप हमारे 24/7 चैनल को क्रेडिट कार्ड के राही या PayPal के राही आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। हम बहुत जल्द Patreon का अकाउंट भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आज का बिला तकल्लुफ़ तजज़िया ताहिर गोरा के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.